चाउथा चैप्टर पेर ऑफ स्ट्रेट लाइन पेर ऑफ स्ट्रेट लाइन में 4.4 डिलीट हुआ है जनरल सेकेंड डिग्री इक्वेशन इन एक्सेंड वाई पेज नमबर 125, 127, 128, 130 और 132 पे हम जाने वाले हैं यहां पर मैंने जैसे बता है वैसे ही आप जाओ के टेक्स्ट पल या क्वेश्चन है ओके वो सब जो है आप कट मार दोगे ठीक है चलो मैं दिखाता भी हूँ यह जो 4.4 है पेर ऑफ स्ट्रेट लाइन हमारे पास जो आया था गवर्मेंट की तरफ से उसमें क्या आया था पेज नमबर 124 पर है चलो हम लोग पेज नमबर 124 पर जाते है यह पेज नमबर 124 आ चुका है यहाँ पर देखो पेज नमबर 124 यह जनरल सेकेंड इक्वेशन जनरल सेकेंड डिगरी एक्वेशन 124 यह कट मार दो यहां से इसके बाद देखो यह यहां तक है यह कट मार दिया हमने ओके 4.4 अभी यह 4.4 जो है न यह 4.4 अभी उसी के अंदर देखो theorem 4.4 के आगे देखो यह concept 4.4.1 यह भी delete हो जाएगा 4.4 का ही इससा है 4.4 के आगे देखो यह actual में 4.4 है उसका पहला point है तो यह भी delete हो गाए यह जो है यह सब delete हुआ है इसको भी कट मार दो ठीक है यहां से salt example रहेगा अभी salt example के बार में भी देखते रहों ओके अभी समझा यह pair of straight line में pair of straight line जो यह 14 chapter है इसके अंदर आपने देखा मैंने क्या बता है पेज नमबर 125 प्या आते है example 1 से 3 भी delete है example 1 से पेज नमबर 126 तर इसको भी कट मार दो ठीक है कट मार दो चलो और क्या है देखो यहां से 127 पर question no.1 से question no.6 देखो question no.1 से question no.6 यह पूरा delete हो गया यह पूरा delete हो गया क्योंकि यह क्या है कि topic यहां पर general second degree equation in x and y तो general second degree equation in x and y बोला general second degree तो question no.1 से question no.6 यहां से यह भी कट है okay क्योंकि यह second year second order degree इसमें देखो इस तरह के जो है ना यह सब कट है चलो okay next अभी क्या है question no.128 पर question no.7,8,9 and 11 question no.7,8,9 and 11 question no.7,8,9 and 11 question no.7,8,9 यह तीनों और 11 जो 10 है वो रह सकता है 10 delete नहीं हो है 10th को आपको पढ़ना पढ़ेगा okay जो 10th है यह पढ़ना है आपको